Subscribe कीजिए biostudy with Nikhil YouTube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So maharashtra state board New syllabus हम देख रहे हैं, ठीक है, ऑफ class9th science का। सो चैप्टर नंबर हम 4 देख रहे हैं जिसका नाम है मेजरमेंट ऑफ मैटर। तो अभी ये इसका पार्ट 2 है मेजरमेंट ऑफ मैटर का, ठीक है। मेजर ऑफ मैटर क्या है, तो हमारा चैप्टर नंबर 4 है class9th science का, अभी हम देख रहे हैं। सो class9th science के अंदर आपको एक चैनल की प्लेलिस्ट मिलेंगी, ठीक है। प्लेलिस्ट सेक्शन में अगर आप जाओगे तो class9th science ऐसा प्लेलिस्ट का नेम होगा, उसके अंदर आपको इसका पार्ट फर्स्ट मिल जाएगा, ठीक है। पार्ट फर्स्ट देखो आप, वो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है और वो देखने के बाद ये पार्ट 2 आपको इजीली समझ में आएगा, नहीं तो ये आपको समझ में नहीं आएगा। सो, अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो एंड साथ में साथ जो बेल आइकन है उसको भी हिट करो, तो जब भी हम फ्यूचर में न्यू वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। उसके साथ ही साथ अगर इंस्टाग्राम पे आप मुझको फॉलो कर सकते हो class9th science से अगर कोई भी रिलेटेड आपको डाउट है तो, ठीक है। सो आपका डाउट्स पूरा का पूरा सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। एंड उसके साथ ही साथ आप Telegram group भी ज्वाइन कर सकते हो हमारा, ठीक है। तो ये जो है ये हमारा पार्ट 2 है ऑफ चैप्टर 4 मेजरमेंट ऑफ मैटर। तो अभी इसको हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो पार्ट 2 के अंदर हम क्या देखेंगे। सो पार्ट 2 के अंदर हम देखेंगे atom size, mass and valency, ठीक है। सबसे पहले है एटम, ठीक है। एटम क्या है, तो सबसे पहले एटम बोलेंगे। So atom is the smallest particle of matter, okay. Matter जो मैटर होता है, ठीक है, मैटर या फिर हम उसको बोलेंगे सॉलिड। फॉर एग्जांपल जो स्टोन होता है ना, स्टोन, ठीक है, जो पत्थर होता है वो हम लेंगे एज अ मैटर। वो क्या है, तो एक मैटर है। और पत्थर का सबसे छोटा पार्ट, सबसे छोटा पार्ट को हम बोलेंगे एटम, ठीक है। तो पा-, मैटर जो होता है हमारा, मैटर का सबसे छोटा पार्ट होता है एटम। एटम क्या है, तो smallest particle of any matter called as atom, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जो चौक ले लो, तो चौक जो है हम जिससे लिखते हैं तो उसका छोटा सा छोटा अगर पार्ट लोगे तो उसको हम बोलेंगे एटम, ठीक है। अभी हम एटम की साइज देखेंगे, उसका मास देखेंगे एंड उसकी वैलेंसी देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले है साइज, मतलब कि एटम की साइज कितनी है वो देखेंगे। उसके बाद मास, उसके अंदर कितना वैल्यू है या फिर क्या क्या है उसके अंदर वो देखेंगे। एटम के अंदर क्या होता है वो देखेंगे, वो, वो, वो तो उसका मास। एंड थर्ड में है वैलेंसी, मतलब कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वो हो गई उसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन एंड वैलेंसी, वो सभी देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर सिंपल में आप ध्यान में रखो कि साइज, मास एंड वैलेंसी ये तीनों चीज़ें हमको एटम के अंदर देखनी है। और एटम जो है मैंने आपको बता दिया smallest particle of any matter, ठीक है, वो हमको देखना है। सो ये जो है वो सवाल आपको क्या करने हैं, can you recall. देखो आप इसको रिकॉल कर सकते हो कि नहीं, पहले जो है हमने पढ़ा था उसके अंदर से ये आपको सवाल जो है वो देखने हैं, ठीक है। सो देखो आगे नेक्स्ट, We have learn, okay, learn that at the centre of atom is a nucleus. So जो एटम होता है उसके सेंटर में होता है न्यूक्लियस, वो हमने पढ़ा है। And that there are moving electrons in the extra nuclear part. Extra nuclear part क्यों बोलेंगे? बिकॉज न्यूक्लियस को छोड़ के, न्यूक्लियस को छोड़ के बोलो तो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट, उसके अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, एंड जो है न्यूक्लियस वो होता है एट सेंटर में किसी भी एटम के, ठीक है। And the electrons are negatively charge, electron जो है होते हैं निगेटिवली चार्ज होते हैं उसके ऊपर, इलेक्ट्रॉन के ऊपर। एलिमेंट्री पार्टिकल, बिकॉज ये एलिमेंट के अंदर होते हैं इसलिए हम उसको एलिमेंट्री पार्टिकल बोलेंगे। While the elementary particles that make up the nucleus are positive charge, that is protons. और ऐसे एलिमेंट्री पार्टिकल जो न्यूक्लियस को पॉजिटिव चार्ज बनाते हैं वो होते हैं प्रोटॉन्स, मतलब प्रोटॉन्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है एंड प्रोटॉन्स जो है वो न्यूक्लियस के अंदर होता है। And electrically neutral protons, and जो सिंपल में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एंड इलेक्ट्रॉन्स ये एटम के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। तो अभी आपको सीधा जो है वो समझ में आ जाएगा। देखो सबसे पहले होता है ये सिंपल में एक, एक एटम का स्ट्रक्चर है। एटम के अंदर होता है न्यूक्लियस, जो कि हमारी ये लाइन कहते हैं इज द न्यूक्लियस, सेंटर में होता है, क्या होता है, centre of atom is nucleus, ठीक है। And there are moving electrons, और ये आउटर मोस्ट शेल में होते हैं मूविंग इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। एंड वो देखो in the extra nuclear part, because nucleus का पार्ट तो इतना ही है, ठीक है, यह है न्यूक्लियर पार्ट और ये न्यूक्लियर पार्ट को छोड़ के इसलिए एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट, ठीक है। एंड सिंपल में आपको ध्यान में रखना है कि जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो आउटर मोस्ट में होते हैं, बोले तो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट में होते हैं ना, वो निगेटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर सिंपल में ध्यान में रखना है कि जो सेंटर है वहाँ पर होते हैं प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ठीक है। एंड प्रोटॉन के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज एंड न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता बिकॉज वो चार्ज लेस होता है, ठीक है। उसको हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, न्यूट्रल, ठीक है, न्यूट्रल न्यूट्रॉन्स बोले तो न्यूट्रॉन्स के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। सो प्रोटॉन्स जो है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। और ये क्या पर होते हैं तो ये सेंटर में होते हैं, मतलब कि न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, ठीक है। एंड जो आउटर मोस्ट सेल है वहाँ पर होते हैं इलेक्ट्रॉन जो कि निगेटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है, जो कि ये जो न्यूक्लियस के अराउंड में क्या करते हैं, मूवमेंट शो करते हैं, ठीक है, वो होते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपल में समझ में आ गया कि जो एटम है उसको एक न्यूक्लियस होता है, ठीक है, एंड जो एलिमेंट है, ठीक है, जो आइटम है उसको क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस के अंदर होता है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होता, बोलो तो ये न्यूट्रल होता है, मतलब चार्जलेस होता है। और जो इलेक्ट्रॉन है वो एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट में होते हैं, मतलब न्यूक्लियर को, न्यूक्लियर पार्ट या फिर न्यूक्लियस के पार्ट को छोड़ के उसको हम बोलेंगे एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट। और ये आउटर मोस्ट ऑर्बिट में क्या करते हैं, मूवमेंट शो करते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर सिंपल वे के अंदर, ठीक है। आगे देखो, आगे देखेंगे द साइज ऑफ एटम, ठीक है, size of atom determine by radius, its radius, ठीक है। तो जो साइज है एटम की, मतलब एटम की कितनी साइज है वो हम उसके रेडियस से हम उसको निकालेंगे, ठीक है। एंड रेडियस क्या है, तो सिंपल में ऐसा अगर सर्कल है या फिर हम एटम करेंगे तो सेंटर से आउटर मोस्ट जो हमारी शेल है वहाँ तक जो डिस्टेंस रहेगा उसको हम रेडियस बोलेंगे, ठीक है। एंड एटॉमिक रेडियस, देखो atomic radius of an isolated atom is the distance between, देखो यहाँ पर यहाँ से डेफिनेशन चालू हुआ है, atomic radius of the isolated atom is the distance between the nucleus of an atom and outermost orbit, ठीक है। तो सिम-, सबसे ये जो है वो न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस से आउटर मोस्ट ऑर्बिट तक जो भी डिस्टेंस होगा ना उसको हम बोलेंगे रेडियस, ठीक है। And atomic radius is express in nanometre, और ये जो है वो नैनोमीटर के अंदर एक्सप्रेस होती है। कौन सी एटॉमिक रेडियस बोले तो एटम की रेडियस, उसको हम बोलेंगे एटॉमिक रेडियस। ओके, और रेडियस हमको पता है कि जो सेंटर है उससे यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल तक जो पार्ट है या फिर डिस्टेंस, जितना डिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे एटॉमिक रेडियस, ठीक है। वो जो है वो नैनोमीटर के अंदर एक्सप्रेस होती है, ये इसका यूनिट है, मतलब जो रेडियस है उसको हम नैनोमीटर के अंदर मेजर करते हैं, ठीक है। देन देखो approximate size of atom of molecules. So approximately size देखो, atomic radius in metres and इसका एग्जाम्पल, ठीक है। So ten to power minus ten metre ये हाइड्रोजन एटम जो है उसकी रेडियस है। उसके बाद ten to power minus nine metre ये वाटर मॉलिक्यूल की रेडियस है, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल की रेडियस है। उसके बाद है ten to power minus eight ये है हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल की रेडियस, ठीक है। सो यही आपको ध्यान में रखना है सिंपल में कि ये क्या है, तो सिंपल में एटॉमिक रेडियस है। एटॉमिक रेडियस आपको समझ में आ गया कि एटम के अंदर मतलब एटॉमिक एंड रेडियस मतलब कि सेंटर से आउटर मोस्ट ऑर्बिट तक जो डिस्टेंस होता है ना उसको हम रेडियस बोलते हैं। वो एटॉमिक की रेडियस जो है ये इसके एग्जाम्पल की, मतलब कि ये एटॉमिक रेडियस इसके अंदर पाई जाती है, इतनी इसके अंदर पाई जाती है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। देन ये आपको कुछ यूनिट ध्यान में रखना है, वो है one upon ten to power nine metre is equal to one nanometre. और ये one upon ten to power nine है, मतलब सिंपल में ten to power nine nanometre, ठीक है, ये होता है वन मीटर, ठीक है। One metre is equal to, ये यहाँ पर हम सीधा जो इसको यहाँ पर लाएंगे एंड वो हो गया one metre is equal to ten to power nine nanometre, मतलब कि nine nanometre, ten to power nine nanometre मिलके वन मीटर बनता है। और टेन टू पावर नाइन मतलब कि इसके ऊपर अभी नाइन जीरो है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। वो हो गया ten to power nine nanometre, और उस जो ten to power nine nanometre है इतना जोड़ के बनता है वन मीटर, ठीक है। और नैनोमीटर एंड वन मीटर का ये जो है सिंपल में आपको एक्सप्रेशन या फिर रिलेशन आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Then field ions microscope image of the iridium atom. So जो इरिडियम है, ठीक है, कौन सा एलिमेंट है, तो इरिडियम। इरिडियम क्या है, तो एक सिंपल में एलिमेंट है जो नेचर में मिलता है। ओके, पीरियोडिक टेबल में आपको इसका नेम मिल जाएगा, ठीक है। पीरियोडिक टेबल क्या है, तो जितने भी, आ, हमारे अर्थ के ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर, एनवायरनमेंट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स मिलते हैं ना उसको रखा गया है एक टेबल के अंदर, वो है पीरियोडिक टेबल, उसके अंदर आपको इरिडियम मिल जाएगा। एंड उसका एटम बोले तो स्मॉलेस्ट पार्टिकल, उसका ये यहाँ पर माइक्रोस्कोप का व्यू है, ठीक है, माइक्रोस्कोप के अंदर देखने के बाद। And every spot in this image is an atom. और ये, ये स्पॉट दिख रहे हैं ना आपको इस इमेज के अंदर, ब्लैक है, उसके बाद जो येलो स्पॉट है, तो ये सभी क्या है, तो एटम है। मतलब कि थाउजेंड्स ऑफ लैक्स ऑफ जो एटम्स है वो मिलके यहाँ पर सिंपल में एक मैटर बनता है, और जो एटम है वो मैटर का सबसे सबसे छोटा पार्ट होता है। ये बात आपको सिंपल में ध्यान में रखनी है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आगे देखो, आगे है एटम्स आर वेरी टीनी, ठीक है, ये कैसे होते हैं, टीनी या फिर टाइनी होते हैं, बोले तो कैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, ठीक है। And modern instruments like the electron microscope, field in ion microscope, scanning, उसके बाद ट्यूनलिंग माइक्रोस्कोप, ये सभी माइक्रोस्कोप के नेम है। Enlarge the image of atom, जो एटम है वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं एंड उसको बड़ा करके देखने के लिए हम इस तरीके से जो यहाँ पर माइक्रोस्कोप है उसका इस्तेमाल करते हैं। And look at the image of an atom figure 4.2, जो कि हमने पहले देखी थी, ठीक है, फिगर 4.2 जो हमने पहले देखा था, इरिडियम एटम का जो है हमको व्यू दिखा था एटम का, तो उसके अंदर कितने थे, थाउजेंड्स ऑफ जो हमको एटम दिख रहे थे, जो स्पॉट है वही एटम थे। And obtain with a field ion microscope, ठीक है, और ये जो है यहाँ पर सिंपल में हमको जो है उसका क्या मिला था, व्यू मिला था, वो ही है सिंपल में। मतलब कि यहाँ पर हमको सिंपल में एक ध्यान में रखना है कि जो एटम्स होते हैं ना वो वेरी छोटे होते हैं, बोलो very tiny. And modern instruments like electronic microscope, so ये, ये क्या है तो मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट्स है, ठीक है, अभी के इंस्ट्रूमेंट्स है। इससे हम क्या कर सकते हैं तो जो हमारा एटम है उसकी हम साइज़ या फिर उसका जो व्यू देख सकते हैं। और एटम जो है वो सबसे छोटा पार्टिकल होता है, इसलिए वो यहाँ पर हम उसको ईजिली नहीं देख पाते, इसलिए मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट लाइक माइक्रोस्कोप्स आप, आपको जो है या फिर हमको इस्तेमाल करने पड़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखो आगे, the atomic size depend upon the number of electron orbits in an atom. तो जो एटॉमिक साइज है बोलो तो एटम की साइज वो डिपेंड होती है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ऑर्बिट्स के अंदर, एटम के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो डिसाइड करते हैं कि एटम की साइज कितनी होगी, मतलब atomic size. And the greater the number of orbit larger the size. अगर ऑर्बिट ज़्यादा है तो लार्ज साइज होगा। फॉर एग्जाम्पल एन एटम के मतलब पोटेशियम, ठीक है, पोटेशियम को हम के से डिनोट करते हैं, is bigger than the atom N A मतलब सोडियम। एन ए एन ए किसका सिंबल है तो सोडियम का सिंबल है, ठीक है, मतलब कि पोटेशियम जो है वो बिगर है then the sodium atom, उसका एटम जो है पोटेशियम का वो बड़ा है because sodium atom से, because जो यहाँ पर पोटेशियम है उसके अंदर ज़्यादा ऑर्बिट्स है, ठीक है, इसलिए वो बड़े हैं, जो कि हमने पहले देखा था। If to atoms, अभी सिंपल में आपको ध्यान में रखना है, ऊपर क्या हमने देखा कि अगर size of atom number of electrons orbits, और ऑर्बिट्स ज़्यादा है तो साइज ऑफ एटम बड़ा होगा, the greater the number of orbits the larger is the size, मतलब कि अगर ऑर्बिट ज़्यादा है तो लार्जर साइज होगा। लेकिन इसके अंदर आपका इसका एग्जाम्पल देखना है, जो पोटेशियम है ये बिगर साइज है then the sodium, sodium से ये बड़ा है because potassium के अंदर जो वो ज़्यादा यहाँ पर सिंपल में क्या है तो ऑर्बिट्स है, और हमने पहले ही देखा था कि ज़्यादा अगर ऑर्बिट्स है तो उतनी बड़ी वो साइज होती है उस एटम की, और सोडियम के अंदर कम यहाँ पर क्या है ऑर्बिट्स है then the potassium, इसलिए पोटेशियम के हिसाब से जो सोडियम है हमारा उसकी साइज कम है because इसके अंदर ऑर्बिट्स कम है। लेकिन अभी बात करेंगे if two atoms have the same outermost orbit, लेकिन अभी ऐसे दो इलेक्ट्रॉन लेंगे जिसके अंदर सेम एटॉमिक ऑर्बिट है, ठीक है, मतलब कि जो है एटॉमिक ऑर्बिट, ठीक है, ऑर्बिट अलग होता है और ऑर्बिट के अंदर के इलेक्ट्रॉन्स अलग होते हैं। तो यहाँ पर सिंपल में अगर हमने पहले देखा कि अगर किसी एटम की ऑर्बिट ज़्यादा है तो उसकी साइज ज़्यादा रहेगी। लेकिन अभी हम दो एटम ले रहे हैं, उसकी जो ऑर्बिट है वो सेम है। अभी अगर आपको सवाल आया कि इसको अभी इसकी साइज कौन सी बड़ी है या फिर कौन सा एटम छोटा है, वो कैसे डिटरमाइन करेंगे, तो सिंपल में आपको ध्यान में रखना है, if two atoms have the same outermost orbit, अगर दो एटम की आउटर मोस्ट ऑर्बिट सेम है, then the atom having the larger number of electrons, okay, then ऐसा एटम आपको ढूंढना है कि जिसके ऑर्बिट में लार्जर इलेक्ट्रॉन्स है in the outermost orbit is smaller than that of other fewer electrons. तो जिसके अंदर सबसे ज़्यादा क्या है, तो ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं, ऐसे दो एलिमेंट देख रहे हैं जिसके अंदर जो ऑर्बिट है वो सेम है, लेकिन जिस ऑर्बिट के अंदर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है उस एटम के, उस एटम जो है वो उसकी साइज छोटी होगी, और जिस ऑर्बिट के अंदर, जिस एटम के मतलब कि सिंपल में हम एलिमेंट बोलेंगे यहाँ पर, सिंपल में जो एलिमेंट है उसके ऑर्बिट में अगर कम इलेक्ट्रॉन्स है तो उसकी साइज यहाँ पर ज़्यादा होगी, ठीक है, एंड ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हो तो उसकी साइज कम होगी। कब? जब दोनों के ऑर्बिट सेम होंगे तब ये यहाँ पर कंडीशन आती है, ठीक है। यही आपको ध्यान में रखना है, in the same outermost orbit. इसका एग्जाम्पल है magnesium is smaller than the sodium, ठीक है। अभी मैग्नीशियम एंड सोडियम की बात करें तो इसके ऑर्बिट जो है वो दोनों के सेम है, ऑर्बिट सेम है, लेकिन मैग्नीशियम जो है इसके अंदर ज़्यादा क्या है, तो सिंपल में आउटर मोस्ट जो इलेक्ट्रॉन है, मतलब कि जो लास्ट वाला ऑर्बिट है उसके अंदर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, इसलिए मैग्नीशियम की साइज छोटी है, और सोडियम के अंदर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कम इलेक्ट्रॉन है, इसलिए सोडियम की साइज बड़ी है, ठीक है। तो यही आपको सिंपल में ध्यान में रखना है, सिंपल है एंड बेसिक है। अगर आप इंटरेस्टिंग वे के अंदर इसको ध्यान में रखोगे, अगर आप जो है कंसेप्ट के ऊपर फोकस करोगे तो सिंपल में आपको आ जाएगा, ठीक है। एक दो बार आपको रिपीट रिपीट वीडियो देखना है, बाकी कुछ नहीं करना, ठीक है। तो यह है हमारे यहाँ पर नोट्स हमने बनाए हैं, आपका जो चैप्टर है उसको नोट्स के फॉर्म में हमने कन्वर्ट किया है। मतलब इससे क्या होता है कि जो आपको देखना पड़ता है या फिर जो आपको पढ़ना है वही पर आप फोकस करते हो। लेकिन किताब में ऐसा कैसा होता है कि एक ही पेज पे बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं और आप फोकस नहीं कर पाते, ठीक है। तो ये यहाँ पर सिंपल में हमने क्या किया है, तो आपके नोट्स को जो है वो यहाँ पर पे हम आपके जो बुक है उसको नोट्स के फॉर्म में हमने यहाँ पर ट्रांसफ़र किया है। देन आगे देखो, the mass of an atom, ठीक है। तो एटम का मास कैसे निकालेंगे, तो देखो एटम का मास कैसे कैलकुलेट करेंगे। The mass of an atom is concentrated in its nucleus, concentrated sorry, मतलब कि जो मास होता है किसी भी एटम का वो कॉन्सेंट्रेटेड मतलब कहाँ पर प्रेजेंट होता है, तो न्यूक्लियस के अंदर होता है। And it is due to the protons, क्यों होता है, because of protons and neutrons in it, because जो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो एलिमेंट है या फिर हम उसको बोलेंगे न्यूक्लियॉन्स, न्यूक्लियस के अंदर होने वाले यहाँ पर, अ, एलिमेंट्स या फिर उसको पार्टिकल बोलेंगे तो वो होते हैं न्यूक्लियॉन्स। और ये कौन से है, तो proton and neutron, and proton and neutron जो है वो यहाँ पर न्यूक्लियस में है, देखो प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, और इसलिए जो न्यूक्लियस के अंदर पूरा का पूरा मास एटम का कॉन्सेंट्रेट होता है, एटम का पूरा का पूरा मास न्यूक्लियस के अंदर कॉन्सेंट्रेट होता है बिकॉज वहाँ पर प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं।
And the total number of protons and neutrons in the atomic nucleus is called as atomic mass number. और एटॉमिक मास नंबर किसे हम बोलेंगे? तो देखो, sum of protons and neutrons in the atomic nucleus is called as atomic mass number. मतलब कि किसी भी एलिमेंट का अगर एटॉमिक मास नंबर आपको कैलकुलेट करना है तो उसके एलिमेंट के अंदर जो न्यूक्लियस है उसके अंदर कितने प्रोटॉन्स है एंड कितने न्यूट्रॉन्स है, कितने प्रोटॉन्स है एंड कितने न्यूट्रॉन्स है, उसके एडिशन करोगे तो आपके पास सिंपल में एटॉमिक मास निकल के आएगा, एटॉमिक मास नंबर होगा, ठीक है। मतलब कि हमने क्या किया, न्यूक्लियस के अंदर के प्रोटॉन जो कि पॉजिटिव चार्ज होते हैं प्लस न्यूट्रॉन जो कि चार्जलेस होते हैं, इसकी एडिशन की तो हमारे पास आ गया atomic mass number. Okay, so हमारे पास आ गया atomic mass number. Atomic mass number की डेफिनेशन क्या करेंगे, sum of the protons and neutrons present in the nucleus of any atom known as atomic mass number. और दूसरा होता है एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर होता है sum of the protons plus electrons, ठीक है। एटॉमिक नंबर ये होता है atomic number, sum of the protons plus electrons present in an nucleus, present in an atom. Nucleus नहीं बोलेंगे because ये दोनों न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट में होते हैं, इसलिए हम यहाँ पर बोलेंगे the sum of the protons plus neutron plus electrons, sorry sum of the protons plus electrons present in atom. Okay, atom ही बोलेंगे, न्यूक्लियस ऑफ एटम नहीं बोलेंगे। So present in atom is known as atomic number, ठीक है। मतलब कि अगर आपको एटॉमिक नंबर कैलकुलेट करना है तो आपको क्या करना है, सिंपल में प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन की एडिशन करनी है तो आपके पास एटॉमिक नंबर आ जाएगा। और अगर आपको एटॉमिक मास नंबर कैलकुलेट करना है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स प्लस आपको न्यूट्रॉन चार्जलेस होते हैं वो जो है इसको एडिशन करने के बाद आपके पास आ गया एटॉमिक मास नंबर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है atomic number and atomic mass number के अंदर। उसके बाद protons and neutrons are together called as nucleons. Protons and neutrons ये दोनों को साथ में हम न्यूक्लियंस बोलते हैं, क्यों? Because ये दोनों न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, ठीक है, किसी भी एटम के अंदर, इसलिए हम इसको न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं। इलेक्ट्रॉन को हम न्यूक्लियंस नहीं बोलते because electron nucleus के अंदर नहीं होता किसी भी एटम के। Okay, then an atom is very tiny, atom जो है वो टाइनी होता है, मतलब कि छोटा होता है। And then how do we determine its mass. अभी क्या है तो सिंपल में जो है हमारे पास जो यहाँ पर एटम है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, तो उसका मास कैसे डिटरमाइन करेंगे। सो साइंटिस्ट टू साइंटिस्ट को भी ये सवाल आया, okay, face his question, okay, face this question, ये क्वेश्चन जो उनको भी आया कि जो एटम है उसका साइज बहुत ज़्यादा छोटा है तो उसका हम मास कैसे निकालेंगे, और मास निकालने के लिए तो हमको उसको सेंटर में देखना पड़ेगा कितनी प्रोटॉन्स हैं कितने न्यूट्रॉन्स हैं, उससे बाद हमको निकल आएगा हमारे पास मास नंबर उसका। Okay, then if was not possible for scientist in nineteen century, जो नाइनटीन सेंचुरी के साइंटिस्ट थे उनको ये पॉसिबल नहीं हुआ to calculate the mass of atom, atom का मास कैलकुलेट करने को उनको कैलकुलेट नहीं हुआ to measure atomic mass accurately, and therefore to okay the concept of relative mass of atom. So nineteen century जो साइंटिस्ट आए थे उनको ये मतलब कि पॉसिबल नहीं हुआ to measure atomic mass accurately, accurately जो है एटॉमिक मास उनको मेजर में नहीं आया।
कौन से साइंटिस्ट को? नाइनटीन सेंचुरी के साइंटिस्ट को। और उसके बाद न्यू कंसेप्ट जो आई वो है relative mass of an atom. ये relative mass of an atom ये कंसेप्ट आने के बाद हम कैलकुलेट कर पाएंगे किसी भी एटम के मास को। तो कैसे इन्होंने कैलकुलेट किया, देखो रिलेटिव मास ऑफ एटम क्या है, वॉज पुट फोर्थ, इसको जो लाया गया, and reference of atom was required for expressing a relative mass of an atom. So relative mass of an atom ये कंसेप्ट है, और relative mass of an atom अगर आपको देना है तो आपको एक रेफरेंस एटम आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। क्या लेना पड़ेगा, ये रेफरेंस, ये एटम, ठीक है। So reference atom and the hydrogen atom being is the lightest was initially chosen reference atom. और क्या किया गया, तो हाइड्रोजन वो इनिशियली जो यूज़ किया गया hydrogen as the reference atom, ठीक है। रेफरेंस एटम मतलब जो relative mass of an atom है, इसमें हम रेफरेंस एटम को यूज इस्तेमाल करके हम क्या कर सकते हैं, मास ऑफ एन एटम निकाल सकते हैं कौन से भी। तो यहाँ पर रेफरेंस एटम लगता है। तो इनिशियली जो स्टार्टिंग में उन्होंने hydrogen as a reference atom उन्होंने कैलकुलेट किया था, and the relative mass of hydrogen atom has one, okay, इसके अंदर जो है कितना है, only one protons in its nucleus was accepted as one. तो हाइड्रोजन का जो हमारे पास आया था एटॉमिक मास नंबर वो था वन, और ये हमारा रेफरेंस एटम था, ओके, किसके अंदर, relative mass of an atom के अंदर, ठीक है। And therefore the magnitude of the relative atomic mass of the various atom become equal to their atomic mass number. और ये जो है सिंपल में the magnitude of the relative atom, जो रिलेटिव एटम होगा उसका masses of various atom become equal to their atomic mass number, उसके एटॉमिक मास नंबर के वो इक्वल होगा, ठीक है, मतलब protons plus neutrons. So hydrogen का हमारे कितना है, तो सिंपल में आपको ध्यान में रखना है वन है। तो देखो आगे आपको समझ में आएगा, आगे है। So let's us how to express the relative mass of nitrogen. अभी हमने क्या किया, तो hydrogen as a reference atom use किया। अभी हम नाइट्रोजन जो है एटम का अभी हम देखते हैं कि कैसे हम उसका एटॉमिक मास नंबर कैलकुलेट कर पाएंगे। So having accepted the relative atomic mass hydrogen one, तो रिलेटिव मास जो है वो यहाँ पर कंसेप्ट हम relative atomic mass concept add करेंगे, और जो रेफरेंस एटम है हमारा वो कौन सा है, हाइड्रोजन। सो यहाँ पर आपको सिंपल में ध्यान में रखना है, जो हमारा यहाँ पर सिंपल में नाइट्रोजन है उसका जो एटॉमिक नंबर है वो सेवन है, ठीक है, एटॉमिक नंबर कितना है, सेवन है। और हाइड्रोजन का अभी एटॉमिक मास नंबर वन है, और ये जो है वो सेवन, सिंपल में क्या नाइट्रोजन एटम जो है वो कितना है, तो सिंपल में देखो the mass of nitrogen atom is fourteen, इसका फोर्टीन टाइम्स है, okay, of the hydrogen atom. Hydrogen atom से कितना है, फोर्टीन टाइम्स ज़्यादा है, ठीक है। और इसलिए यहाँ पर सिंपल में हमारे पास निकल के आया सिंपल में वो जो है वो यहाँ पर है फोर्टीन, ठीक है। ये क्या है तो मास ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, मास ऑफ हाइड्रोजन वन है और फोर्टीन क्या है तो मास ऑफ नाइट्रोजन, ये निकल के आया हमारे पास। Therefore the relative mass of nitrogen is fourteen and this is how to relative mass of various elements were determine. और इससे हम वेरियस एलिमेंट का भी डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले हाइड्रोजन का वन, उसके बाद सेवन जो है उसको हम नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन है और सेवन को डबल कर देंगे सिंपल में फोर्टीन आ जाएगा। And this is जो सेवन है हमारा उसको डबल क्यों किया, because proton plus neutron इसके एडिशन को हम एटॉमिक मास नंबर बोलते हैं, और जितना प्रोटॉन होता है उतना ही न्यूट्रॉन्स होता है रिलेटिव में, ठीक है। कभी-कभी एक दो जो है कभी-कभी कम भर सकता है या फिर एक दो ज़्यादा भर सकता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। This is how the relative mass of various element were determine on the scale and the relative atomic mass of many elements came out in the fractional, वो फ्रैक्शनल में आता है, ठीक है। And therefore in course of time वो फ्रैक्शनल में आता है, मतलब वन अपॉन समथिंग, ठीक है, थ्री अपॉन फाइव ऐसे फ्रैक्शन में आता है वो। लेकिन बाद में क्या हुआ, कुछ टाइम हो जाने के बाद some at the other atoms were chosen as a reference atom. उसके बाद हाइड्रोजन को छोड़ के कोई दूसरे वाले एटम्स जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल किए गए, okay, as a reference atom. सबसे पहले स्टार्टिंग में हाइड्रोजन ही रेफरेंस एटम यूज हुआ था। And finally in 1961 the carbon atom was selected as a reference atom. और 1961 के अंदर जो कार्बन एटम, जो हमारा एटम है वो रेफरेंस एटम ऐसे चूज किया गया। And in this scale the relative mass of carbon, uh, atom was accepted as 12, ठीक है, कार्बन का कितना यहाँ पर 12 एक्सेप्ट किया था। And the relative atomic mass of the one hydrogen atom is compare to the carbon atom become 12, ठीक है, 12 इंटू वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है, ये कितना आएगा वन अपॉन ट्वेल्व, बिकॉज ये जो है वो 1 है हमारे हाइड्रोजन का, एंड दैट इज 1, मतलब ये 12 12 गेट कैंसिल एंड 1 आएगा हमारा सिंपल में carbon as compare to hydrogen atom, इसके अंदर उसका एटॉमिक मास वो आ गया 1। And thus the mass of one protons of the one neutrons on this scale relative atomic mass approximately 1। तो हमारे पास क्या निकल के आया, the mass of one proton of one neutron, ठीक है, एंड ऑफ वन न्यूट्रॉन, मतलब one proton and one neutron on the scale of relative atomic masses is approximately 1। मतलब कि रिलेटिव एटॉमिक मासेस इसके सम के अंदर, इसके स्केल के अंदर जो 1 प्रोटॉन एंड 1 न्यूट्रॉन इसका एडिशन अप्रोक्सीमेटली 1 आएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले हमने कार-, जो hydrogen as a reference element use किया था, उसके बाद हमने carbon as a reference element जो है वो यूज़ किया, और कार्बन जो है वो उसको हम बोलेंगे एटॉमिक मास इसका 12 एंड हाइड्रोजन का 1, और इसलिए हम क्या करेंगे 12 into one upon twelve and simple में 12 12 गेट कैंसिल एंड 1 आएगा, and therefore 1 proton and 1 neutrons of the scale relative atomic masses is approximately zero, approximately sorry 1, मतलब कि रिलेटिव एटॉमिक मासेस के अंदर ये 1 होगा, ठीक है। तो ये आपको सिंपल में ध्यान में रखना है। देन आगे देखो सिंपल में यहाँ पर एलिमेंट्स है, उसके एटॉमिक मास है, उसके बाद एलिमेंट्स एंड हमारे पास जो है कुछ बहुत सारे एलिमेंट्स दिए गए हैं यहाँ पर। सिंपल में हमारे अंदर, अ, जो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर जो है 118 से ज़्यादा से ज़्यादा एलिमेंट्स पाए जाते हैं, ठीक है, 118 से ज़्यादा, ठीक है, 118 ऐसे है, बाकी कुछ और साइंटिस्ट लोगों ने डिसर-, डिस्कवर्ड किया है। जो हाइड्रोजन एटम है हमारा, ठीक है, कौन सा एटम है, हाइड्रोजन, उसके एटॉमिक नंबर कितना है, 1 है। हीलियम का कितना है, 4 है, ओके। उसके बाद लिथियम का कितना एटॉमिक नंबर है, 3 है, और इसका है 7। 3 इंटू टू करेंगे, 3 इसका डबल हो जाएगा 6 एंड 1 ऐड करेंगे। ये कुछ ऐसा एलिमेंट है जिसका डबल है सिंपल में। यहाँ पर कार्बन देखो इसका 7 एटॉमिक नंबर है, और ये देखो सिंपल में इसका जो सॉरी कार्बन का 6 है, नाइट्रोजन का 7 है, कार्बन का 6 एटॉमिक नंबर है और उसका एटॉमिक मास हो गया डबल 12।
नाइट्रोजन का सेवन एटॉमिक नंबर है, उसका मास डबल हो गया फोर्टीन। ओके, सो डबल में है कुछ एलिमेंट्स और कुछ एलिमेंट्स थोड़ा कम ज़्यादा है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना। सिंपल में कैल्शियम में भी वैसा ही देखो, ट्वेंटी इसका एटॉमिक नंबर है एंड इसका फोर्टी एटॉमिक मास नंबर है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है सिंपल वे के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल में आपको क्या करना है, तो कुछ एलिमेंट्स जो है उसके एटॉमिक मास नंबर डबल है, तो कुछ के जो है उसके अंदर एक एडिशन है या फिर कुछ के अंदर एक कम है, ठीक है। यही आपको सिंपल में ध्यान में रखना है एटॉमिक मास नंबर के अंदर सिंपल में आपको उसको रट लेना है या फिर पार्ट करना है, ठीक है। तो यह है हमारा एटॉमिक मास नंबर हमने देखा इसके अंदर। तो यहाँ पर पार्ट टू जो है हमारा खत्म होता है, ठीक है। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.